साथियों, पंजाब की सेवा बही पार्टी कर सकती है, जो दल से उपर देश के लिए सोचती है, देश के लिए बात करती है मैं पंजाब के लोगों को या श्वासन देना चाहता हूँ, हम पंजाब के विकाश के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे हम पंजाब के युवाओं के लिए पंजाब की नशामुक्ति के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेंगे और मैं पंजाब के लोगों से एक बड़ा गंबीर सवाल पूछना चाहता हूँ मेरी बात को गौर से सुनिये और जो माताए बहने यहां मुझे सुनने आई है और जो माताए बहने घर में टीवे पे मुझे सुन रही हो तो मेरी बात को गौर से सुनिये आप कलपना कीजिए आपके पास बंगलो है गाड़ी है खेत है खलियान है अच्छी खासी कमाई है सुक्चेन की जिंदगी है कोई कमी भगवान ने रखी नहीं है कोई कमी गुरु महराजों ने रहने नहीं दी है सब कुछ है कलपना कीजिए लेकिन आपका जमान बेटा नसे की लट पे चड़ गया उसमें ही अगर डूब गया मेरी माताए बहने मुझे बताएं ये मिलकत आपके किस काम आएगी ये बंगला किस काम आएगा ये गाड़ी किस काम आएगी अगर बेटा बरबाद हो गया तो आपके लिए क्या बचेगा क्या मेरी माताओ बेहनों को उन्होंने जो अपने संतानों के लिए सपने देखे हैं उन सपनों को पूरा करने के लिए हमने एक माहोल बनाना जरूरी है कर नहीं है नशे से मुक्ति का अभियान हर मा हर परिवार हर परिवार को बचाना उनके सपनों को साकार करने लिए जरूई है के नहीं है भाईयो बेनो यह मुहीम किसी के खिलाप नहीं है दिल में बड़ा दर्द होता है मैंने पंजाब की धर्ति पर काम किया है पंजाब का मुझे पर कर्ज है मैं कर्ज चुकाना चाहता हूँ मैं इस युवा पिड़ी को बचाना चाहता हूँ दोस्तों मेरी माताओं बहनो मैं आपके दुख को समझता हूँ मैं आपको संतानों को एक सुरक्षा का बातावन देना चाहता हूँ आप मुझे आसिरवाद दीजिए पंजाब के उजवल भविश के लिए आसिरवाद दीजिए हमारी नई पिड़ी के लिए आशिरवाद दीजिए ये सत्ता का खेल नहीं है नहीं सत्ता की भूक है आपने मुझे प्रदान मंत्री बना दिया है अरे लोग 6-6 मेने प्रदान मंत्री रह करके भी जिन्दगी में बहुत संतोस अनुभव करते हैं मुझे तो आपने दोवदो बार बनाया है मैं आपके लिए मेरी जिन्दगी खपाना चाहता हूँ मैं अपने सुक के लिए नहीं हूँ मैं आपके सपनों के लिए हूँ मैं आपके सपनों को साकार करने के लिए हूँ और इसलिए अगले 5 साल अगले पांच साल नवा पंजाब का समय होगा बिस तारिक को इसी संकल्पे के साथ एंडिये को जिताने के लिए बोट देना है